The Lincoln lawyer season 2 भाग 2 के अंत में सबसे महत्वपूर्ण क्षणों में से एक तब आया जब लिसा ट्रैमेल को उसके मुकदमे में दोषी नहीं होने का फैसला मिला। लेकिन अगर उसने मिशेल बोंडुरेंट को नहीं मारा तो किसने मारा? परीक्षण समाप्त होने के बाद एंड्रिया फ्रीमैन ने मिकी को बताया कि ग्रांट के सहयोगी वाल्टर किम के जूते पर बॉन्डोरेंट का खून लगा हुआ पाया गया था। इससे पता चला कि किम ही हत्यारा था, हालांकि यह स्पष्ट नहीं था कि वह अपनी मर्जी से काम कर रहा था या किसी और ने उसे बॉन्डोरेंट को मारने का आदेश दिया था। लोना के अनुसार वाल्टर अकेले अभिनय नहीं कर रहे होंगे। अपने और सिस्को के विवाह समारोह में लोना ने अपना सिद्धांत साझा किया कि इसी के साथ लिंकन वकील सीजन 2 भाग 1 के अंत में मिकी के खिलाफ ग्रांट के हमले के पीछे लिसा वास्तव में थी। यदि लोना का सिद्धांत सत्य है तो इसका मतलब है कि लिसा एलेक्स ग्रांट और भीड़ दोनों से परिचित थी। यदि यह मामला है तो लिसा संभावित रूप से दोषी नहीं होने के फैसले के बावजूद बोंडुरेंट की हत्या में ग्रांट और किम की संलिप्तता के तार खींचने वाली मास्टरमाइंड थी। लिसा की हत्या के मुकदमे के दौरान मिकी ने मिशेल बोंडुरेंट की हत्या के लिए एक वैकल्पिक सिद्धांत का निर्माण करते हुए एलेक्स ग्रांट को एक स्ट्रॉ मैन के रूप में इस्तेमाल किया, लेकिन ऐसा प्रतीत होता है कि ग्रांट हत्या के लिए जितना प्रतीत होता है उससे अधिक प्रासंगिक हो सकता है। लिंकन वकील सीजन 2 के अंत तक ग्रांट की भागीदारी का सटीक स्तर स्पष्ट नहीं है, लेकिन वह निश्चित रूप से किसी तरह शामिल था। चूंकि यह ज्ञात है कि ग्रांट और वाल्टर किम सहयोगी थे, ये बहुत संभव है कि ग्रांट ही वह व्यक्ति था जिसने वाल्टर को बॉन्डोरेंट की हत्या करने का आदेश दिया था। The Lincoln lawyer season 2 के समापन के अंत में डेविड लीगल सीगल के साथ डिनर करने के बाद मिकी को एक कार ने लगभग टक्कर मार दी थी। कार की गति से ऐसा लग रहा था कि यह कोई दुर्घटना नहीं थी, बल्कि मिकी को मारने का सोचा समझा प्रयास था। रात्रिभोज के दौरान शो में पता चला कि परीक्षण के परिणामस्वरूप एलेक्स ग्रांट ने अपना ओलंपिक विलेज सौदा खो दिया। सीगल ने सुझाव दिया कि इस वजह से ग्रांट मिकी से बदला लेना चाह सकता है। कार ग्रांट के वाहन के बारे में इसी के विवरण से भी मेल खाती थी, इसलिए हालांकि इसकी पुष्टि नहीं हुई थी कि ग्रांट हिट एंड रन के प्रयास के पीछे था, संकेत इस तथ्य की ओर इशारा करते हैं कि उसने मिकी को मारने की कोशिश की होगी। वाल्टर किम के लापता होने के बाद मिकी के अन्वेषक सिस्को ने उसे ट्रैक किया और पाया कि पुलिस को उसकी छोड़ी हुई कार मिल गई, जबकि वाल्टर का शरीर कार के साथ नहीं था। सिस्को को सबसे बुरा संदेह हुआ, ये सिद्धांत देते हुए कि एलेक्स ग्रांट ने वाल्टर को चुप कराने की कोशिश की होगी, इसलिए ये सामने नहीं आया कि ग्रांट उसे रिश्वत दे रहा था। हालांकि इस सिद्धांत को कभी भी स्पष्ट रूप से सिद्ध नहीं किया गया है। अभियोजक एंड्रिया फ्रीमैन द्वारा अंतिम खुलासा कि वाल्टर को मृत मान लिया गया है, ये सुझाव देता है कि सिस्को वाल्टर के भाग्य के बारे में अपनी धारणाओं में संभवतः सही था। The Lincoln lawyer season 2 भाग 2 के अंतिम एपिसोड के अंत में मिकी को अंततः एहसास हुआ कि भले ही लिसा मिशेल बॉन्डोरेंट की हत्या में निर्दोष साबित हुई हो, लेकिन वह अपने पति जेफ ट्रैमेल की हत्या की दोषी है। एक बार जब मिकी ने ये खोज की तो वह अपने अनुमान के बारे में उससे बात करने के लिए लिसा के घर गया और मिकी के आरोपों पर लिसा की जुझारू प्रतिक्रिया ने अनिवार्य रूप से सिद्धांत के सच होने की पुष्टि की। हालांकि लिसा ने यह कहकर अपने कार्यों का बचाव करने की कोशिश की कि जेफ ने उसके साथ दुर्व्यवहार किया, मिकी का मानना था कि जेफ को मारने के पीछे उसका अधिक स्वार्थी उद्देश्य था।
जब लिसा और जेफ ट्रैमेल तलाक ले रहे थे तो वह समझौते के हिस्से के रूप में उनके घर और व्यवसाय का आधा हिस्सा लेना चाहते थे। लिसा उस पड़ोस में अपने प्रिय रेस्तरां और घर को खोने को बर्दाश्त नहीं कर सकती थी, इसलिए जेफ को तलाक में लेने से रोकने के लिए उसने अपने विभाजन को अंतिम रूप देने से पहले ही उसे मार डाला। जो कुछ हुआ उसे छुपाने के लिए लिसा ने जेफ को अपने बगीचे में दफना दिया, उसके ऊपर उसका अत्यधिक नफरत वाला धनिया रोप दिया और उसने उसकी अनुपस्थिति को समझाने के लिए उसके मैक्सिको भागने की कहानी गढ़ी। ये युक्ति तब तक प्रभावी रही जब तक कि मिकी ने आखिरकार टुकड़ों को एक साथ नहीं रख दिया, जिससे जेफ के दुखद भाग्य का पता चल गया। The Lincoln lawyer season 2 के दौरान जेफ ट्रैमेल का ठिकाना एक रहस्य था, लेकिन मिकी को अंततः पता चला कि जेफ के साथ क्या हुआ था जब वह हेले के साथ वेनिस बीच पर था। मिकी ने कई आवाज़ें सुनी जिन्हें उसने जेफ की कॉल की पृष्ठभूमि में पहचाना, जिससे ये पर्दा उठ गया कि वह मैक्सिको में था। इसके बाद मिकी और सिस्को ने जेफ और लिसा ट्रैमेल के तलाक के बारे में कुछ खोजबीन की और कुछ चौंकाने वाली खोजें की। सिस्को ने पाया कि जेफ और लिसा के तलाक को वास्तव में कभी अंतिम रूप नहीं दिया गया था, जबकि मिकी को पता चला कि जिस व्यक्ति से वह जेफ होने का दावा करते हुए मिला था वह वास्तव में एक अभिनेता और लिसा का पूर्व कर्मचारी था। जेफ के बारे में लिसा की कहानियों में इन सभी खामियों को खोजने के बाद और लिसा के पूर्व पति के साथ मिकी के अपने अनुभवों के बाद मिकी ने जेफ की हत्या के बारे में अपना सिद्धांत बनाया। मिकी के सिद्धांत पर चर्चा करते समय लिसा की रक्षात्मक प्रकृति पर्याप्त पुष्टि प्रतीत होती थी, लेकिन ताबूत में अंतिम कील तब लगी जब मिकी ने जेफ और सीलेंट्रो के बीच संबंध बनाया। मिकी और सिस्को ने जेफ और लिसा के साथ साथ लिसा के बगीचे के बारे में जो रहस्य उजागर किए, उससे ये स्पष्ट हो गया कि चाहे लिसा ने मिशेल बॉन्डोरेंट को मार डाला हो, उसने निश्चित रूप से जेफ की हत्या की थी। अब जब जेफ की हत्या का खुलासा मिकी ने कर दिया है तो लिसा की किस्मत अधर में है। हालांकि लोना के एक कॉल से यह पुष्टि होती दिख रही थी कि आखिरकार लिसा को न्याय के कटघरे में लाया जाएगा। जब मिकी लिसा का सामना कर रहा था, लोना ने उसके अनुमान पर भरोसा करने का फैसला किया और संदिग्ध हत्या के संबंध में पहले से ही जासूस ग्रिग्स को बुलाया और वह अन्य अधिकारियों को अपने साथ ले आया। The fifth witness पुस्तक में पुलिस ने इस गुमनाम सूचना के आधार पर लिसा के बगीचे की खुदाई की और जेफ के शव की खोज की। यह मानते हुए कि यह नेटफ्लिक्स के the Lincoln वकील में भी पुलिस की जांच का नतीजा होगा, लिसा को जेफ की हत्या के लिए गिरफ्तार किया जाएगा। The Lincoln lawyer season 2 के दौरान इजी अपना खुद का डांस स्टूडियो खोलकर करियर में बदलाव लाने का प्रयास कर रही है। हालांकि ऐसा लग रहा था कि यह तब पूरा नहीं होगा जब उसकी चुनी हुई इमारत की कीमतें बढ़ेंगी, इजी का सपना आखिरकार सच हो गया। इजी अपने स्टूडियो में सिस्को और लोना की शादी का रिसेप्शन भी आयोजित करती है, जहां वह मिक्की के लिंकन की चाबियां बड़े प्यार से लौटा देती है। हालांकि इजी अब मिकी की ड्राइवर नहीं रहेगी, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि वह लिंकन वकील से चली जाएगी। इजी अंशकालिक रूप से मिकी के अभ्यास में रहेगी, जबकि लोना और सिस्को अपने हनीमून पर हैं, इसलिए इजी संभवतः अभी भी the Lincoln वकील सीजन 3 में रहेंगे। The Lincoln lawyer season 2 के अंत में लिसा ट्रैमेल का मुकदमा समाप्त होने के साथ नेटफ्लिक्स रूपांतरण ने सीजन 3 की कहानी को छेड़ा, जो शो के अब तक के सबसे दुखद शो में से एक बन रहा है। एपिसोड के अंत में मिकी को गिजेल डेलिंगर नाम की एक महिला की हत्या के मामले पर काम करने के लिए बुलाया गया था, जहां उसे आरोपी का बचाव करना था।
जब मिकी हत्या के विवरण का पता लगाने और महिला के शव की पहचान करने गया तो उसने चौंकाने वाली खोज की कि पीड़िता वास्तव में उसकी दोबारा ग्राहक सेक्स वर्कर ग्लोरी डेज थी।